नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। BrahmandsiddhiAstro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आर्द्रा नक्षत्र के बारे में चर्चा करेंगे कि आर्द्रा नक्षत्र किस प्रकार का होता है, उनका स्वभाव विशेष किस प्रकार के होते हैं, स्त्री पुरुष आर्द्रा नक्षत्र के वो किस प्रकार के होते हैं, उनका करियर किस प्रकार का होता है, मुहूर्त शास्त्र में यह आर्द्रा नक्षत्र किस प्रकार से उपयोग में लाए जाते हैं, सभी के बारे में चर्चा इस वीडियो में हम करने वाले हैं। अपना ये जो चैनल है BrahmandsiddhiAstro, इस चैनल पर अश्विनी नक्षत्र से लेकर रेवती नक्षत्र तक जो सत्ताईस नक्षत्र है, इन सभी के बारे में वीडियो अपलोड हो रहे हैं। आप इसका आनंद ज़रूर लीजिए। आज के विषय में या फिर आज के वीडियो में हम आर्द्रा नक्षत्र के बारे में चर्चा करेंगे। तो आर्द्रा इस शब्द से ही आपको पता चलेगा, आर्द्रा मतलब पानी से लबालब या फिर जिसे हम गीलापन कहते हैं वही तो वही बात होती है। क्योंकि अगर आप देखो तो आर्द्रा नक्षत्र में जैसे ही सूर्य का प्रवेश होता है तो पृथ्वी पर जो बारिश होती है उसका स्तर थोड़ा बढ़ जाता है। तो इसी वजह से इस नक्षत्र को आर्द्रा कहा जाता है। जो भी सत्ताईस नक्षत्र है, इस सत्ताईस नक्षत्र के अगर उनके जो नाम है उस नाम के अगर आप अर्थ भी जान लो तो भी आपको पता चलेगा कि इस नक्षत्र की विशेषताएं क्या हैं। तो आर्द्रा नक्षत्र के बारे में जैसे कहा कि आर्द्रा माने के आर्द्रता। यह जो नक्षत्र है यह नक्षत्र तीक्ष्ण है, ऊर्ध्वमुखी है, मध्यलोचनी है, मनुष्यगणी नक्षत्र है और चतुष्पाद यह नक्षत्र है। चतुष्पाद माने इसके जो चारों चरण होते हैं, चरण जो हर एक नक्षत्र के चारों चरण होते हैं जिसे पाद भी कहा जाता है। तो इस नक्षत्र के चारों जो चरण होते हैं, मतलब चार पाद होते हैं, वो मिथुन राशि में आते हैं, इसीलिए इसे चतुष्पाद नक्षत्र कहा जाता है। उसी प्रकार मध्यलोचनी माने क्या या फिर मनुष्यगणी माने क्या, उसके प्रमाण उसके प्रमाण किस प्रकार के होते हैं, उसके संदर्भ में हमने अलग अलग वीडियो निकाले हैं। नक्षत्र के वीडियो में आप आपको पता चलेगा कि मध्यलोचनी माने क्या या फिर देवगणी नक्षत्र, मनुष्यगणी नक्षत्र या फिर राक्षसगणी जो नक्षत्र है उनके जो प्रमाण है वो किस प्रकार के, उसके संदर्भ में भी वीडियो अपलोड है, आप उसका आनंद जरूर ले सकते हैं। या फिर उसके बारे में अगर आप देखो तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो नक्षत्र है उसके मायने क्या है। क्योंकि अभी मैं आपको बताने जाऊँ तो ये वीडियो थोड़ा सा लंबा हो जाएगा। उसी प्रकार इस नक्षत्र की जो देवता है, मतलब आर्द्रा नक्षत्र की जो देवता है वह स्वयं शिव का नक्षत्र है। इस नक्षत्र का जो स्वामी है वह राहु है। और यह जो नक्षत्र, जैसे मैंने कहा कि इस नक्षत्र यह जो नक्षत्र मिथुन राशि में आता है तो बुध के गुण भी इस नक्षत्र में देखा देखे जाते हैं। तो अगर हम पूरी तरह से अगर इसको देखा जाए तो इस नक्षत्र में राहु का पराक्रम आता है, उसकी जो कुटिल नीति है वह इस नक्षत्र में देखी जाती है। उसी प्रकार बुध का चातुर्य भी देखा जाता है और बुध का जो डिप्लोमेसी का जो व्यवहार होता है, मतलब अच्छा बोलना और अपना जो स्वार्थ है वह निकाल लेना, जैसे कि डिप्लोमेटिक कहते हैं, तो वो बात भी इस नक्षत्र में काफ़ी देखे जाते हैं। और इस नक्षत्र के जो देवता है शिव, उनका रुद्रावतार भी देखा जाता है, उसकी उनकी प्रसन्नता भी देखी जाती है। इसी प्रकार इस नक्षत्र में सत्व और रज इन दोनों गुणों का मिलाप काफ़ी अच्छी तरीके से देखा जाता है। आकाश में अगर देखें तो यह जो नक्षत्र है, इस नक्षत्र का जो तारा होता है वो काफ़ी भड़कीला और लाल रंग का दिखता है और वो लाल मणि की तरह आकाश में दिखाई देता है। वैसे देखा जाए तेजस्वी नक्षत्र है। उसी प्रकार इस नक्षत्र में जो जातक जन्म लेते हैं, जो व्यक्ति जन्म लेते हैं, वो कठोर होते हैं, निश्चयी होते हैं, दुराग्रही होते हैं, हठवादी होते हैं, मतलब अपने ही हट पे कायम रहना, अपने ही बात पे कायम रहना, ऐसे होते हैं। दुराग्रही माने के अपना काम अगर किसी का किसी और का मतलब नुकसान भी हो जाए लेकिन मेरा फ़ायदा हो, ऐसी बात, ऐसी जो विशेषता होती है वो इस नक्षत्र में देखी जाती है। ऐसी मानसिकता इस नक्षत्र में देखी जाती है। अविचारी कृत्य करना, कृतघ्न जिसे हम बोलते हैं, मतलब खुद का ही ज़्यादा मतलब सोचते हैं, खुद के बारे में ही सोचना जिसे हम बोलते हैं, कृतघ्न होते हैं। अगर इनके पास मतलब कि इनके द्वारा इनके इनके लिए अगर किसी ने कोई मदद भी कर दी, लेकिन जब भी मतलब समय आता है तो ये जो व्यक्ति होते हैं ये नहीं देखेंगे कि सामने वाले ने मुझे मदद की या नहीं, वो अपने ही स्वार्थ के बारे में, अपने ही फ़ायदे के बारे में पहले सोचेंगे। तो ये बात इस नक्षत्र में देखी जाती है। हिंसक होते हैं, गुस्सा इन्हें बहुत जल्दी आ जाता है। उसी प्रकार थोड़ा सा मतलब झूठापन भी होता है। ये जो सभी नेगेटिव गुण हैं इस नक्षत्र में देखे जाते हैं। दूसरी ज़्यादा बात चीटिंग करना, फंसाना, फंस जाना, यह बात इस नक्षत्र में देखी जाती है। विश्वासघात करना, मतलब जैसे मैंने अभी अभी कहा कि विश्वास इस नक्षत्र पे नहीं रखा जाता जा सकता क्योंकि राहु का ये नक्षत्र है, फंसा सकता है। मतलब सामने से आपको लगेगा ये जो नक्षत्र है, इस नक्षत्र के जो व्यक्ति है काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन विश्वास रखने के लिए आपको दो बार सोचना होगा। उसी प्रकार लेकिन एक तो बात है कि इस नक्षत्र के जो व्यक्ति होते हैं वो काफ़ी बुद्धिमान और विद्वान होते हैं, क्योंकि ये बुध, इस नक्षत्र, ये जो नक्षत्र है वो बुध की राशि में आता है, तो ये जो व्यक्ति होते हैं वो विद्वान होते हैं, बुद्धिमान होते हैं। इनकी आकलन शक्ति, ग्रहण शक्ति काफ़ी अच्छी देखी जाती है, ग्रास्पिंग पावर इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। संशोधक वृत्ति होती है, मतलब मतलब कोई भी चिकित्सक होते हैं, संशोधक संशोधक होते हैं, कोई भी अगर जानकारी है तो किस प्रकार से हासिल करनी है, कैसे हासिल करनी है, उसके तय तक जाना, उसके बारे में पूरी सोच रखना, इस जो सभी बातें हैं इस नक्षत्र में देखी जाती है। कला कौशल्य के बारे में फोटोग्राफी भी इनको काफ़ी पसंद आती है, ड्राइंग, आर्किटेक्ट हो, तो यह सभी बातें हैं, यह सभी फील्ड से भी यह नक्षत्र जो है जो है वो रिलेट करने वाला भी होता है। और एक दो बात इस नक्षत्र में काफ़ी अच्छी देखी जाती है कि इन्हें सडनली लक्ष्मी प्राप्ति होना, मतलब अचानक कोई धन प्राप्ति होना, लक्ष्मी का प्राप्ति होना, या फिर किसी बड़ी व्यक्ति के कारण लाभ होना या या फिर उनका उनको मदद मिलना। मतलब अगर ये व्यक्ति किसी प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, बहुत ज़्यादा बड़े प्रॉब्लम में फंसे हुए हैं, तो फिर इनको मतलब ऐसे मतलब इनके ये सोच भी नहीं सकते, इसी प्रकार इनको मदद मिल जाती है। क्योंकि इस नक्षत्र का जो स्वामी है वो शिव है। स्वयं शिव होने के कारण इस नक्षत्र में जो जातक जन्म जन्मे आते हैं इनको एक्सट्रीम किसी लेवल पे नहीं जाते, मतलब बहुत ज़्यादा फंस नहीं जाते। हालांकि जो जातक है दूसरों को फंसाते हैं राहु के कारण, राहु इस नक्षत्र का जो स्वामी होने के कारण, लेकिन शिव इस नक्षत्र का देवता होने के कारण ये फंस नहीं जाते किसी आ, किसी प्रॉब्लम में या फिर कॉम्प्लिकेशन में। तो यह बात इनमें काफ़ी ज़्यादा देखी जाती है। बुद्धिमान होने के बावजूद यह जो नक्षत्र है वो स्वार्थी देखा जाता है, लोभी होता है और जीने का इनका तरीका भी ऐश आरामी, जिसे हम ज़िंदगी बोलते हैं कि मतलब मज़े करो, तो ऐसी जो बात होती है तो वो बात इस नक्षत्र में काफ़ी देखी जाती है। खुद के बारे में सोचते हैं। और दूसरी ज़्यादा महत्वपूर्ण बात, इनको रेस या फिर ताश की आदत या फिर लत जल्दी लग जाती है। तो आपने देखा होगा नॉर्मली जो व्यक्ति मतलब आराम की ज़िंदगी गुजारते हैं उनके बारे में ईजी मनी के पीछे वो ज़्यादा भागते हैं। तो वही बात इस नक्षत्र में देखी जाती है कि इस नक्षत्र के जो जातक होते हैं इन्हें रेस या फिर ताश की जो आदत है वो लग जाती है, इसकी जो लत है वो लग जाती है। शरीर प्रकृति अगर देखें इस आ, मतलब नक्षत्र के जो जातक होते हैं वो मजबूत होते हैं, उनकी शरीर प्रकृति मजबूत होती है, शरीर गठीला होता है, इनकी सहन शक्ति काफ़ी अच्छी देखी जाती है। सहन शक्ति, शारीरिक शक्ति, शारीरिक ऊर्जा, जीवन शक्ति, रोग प्रतिकारक शक्ति इनमें काफ़ी अच्छी देखी जाती है। और पुरुषों के लिए जो आवश्यक धैर्य होता है, साहस होता है, स्वतंत्र प्रेम या, या फिर शौर्य, ये इनमें बहुत ज़्यादा देखा जाता है। अभी देख ये जो सभी जो गुण हैं वो पुरुष के लिए काफ़ी अच्छे देखे जाते हैं, इस नक्षत्र में काफ़ी देखी जाती है। जैसे मैंने कहा कि धैर्य, साहस, स्वतंत्रता, शौर्य, अधिकार लालसा और कठोरता इस नक्षत्र में देखी जाती है। स्त्री के संदर्भ में अगर देखें, मतलब किसी स्त्री का अगर ये नक्षत्र हो तो वो जो होती है वो उनका जो स्वभाव होता है, इनका इनका जो स्वभाव होता है वो भी अभी जैसे मैंने गुण गुण गिनवाए जो कि पुरुषों में ज़्यादा पाए जाते हैं, वो स्त्रियों में भी पाए जाते हैं। सौंदर्य का थोड़ा अभाव रहता है, मतलब यह जो नक्षत्र है वो उतना सौंदर्यवान नहीं रहता। शारीरिक और बौद्धिक दृष्टि से यह जो नक्षत्र है वो अनुकूल होता है, मतलब स्त्रियों के लिए उनकी हाइट देखी जाए तो अच्छी पाए जाते हैं, पतले होते हैं और एक्टिव भी देखे जाते हैं। करियर के मामले में अगर देखा जाए तो यह जो नक्षत्र है वो काफ़ी बुद्धिमान होता है, संशोधक होता है, संशोधक वृत्ति इनमें पाई जाती है। तो इसी वजह से इनके जो करियर है वो भी उसी प्रकार से देखे जाते हैं। तो फिर यह जो नक्षत्र, इस नक्षत्र के जो जातक है वो डॉक्टर हो सकते हैं, आर्किटेक्ट हो सकते हैं, बैंकिंग या फिर प्राइवेट सेक्टर में जो मतलब ऊंचे ओहदे हैं उसमें ये देखे जाते हैं, अकाउंटेंट हो सकते हैं, फोटोग्राफर हो सकते हैं, संशोधक मैंने जैसे कहा साइंटिस्ट वगैरह हो सकते हैं, केमिस्ट या फिर प्रिंटिंग मीडिया में भी हो सकते हैं, कागज़ से रिलेटेड जो भी काम है उसमें भी हो सकते हैं, एजुकेशन फील्ड में हो सकते हैं, स्टेशनरी के बिजनेस में हो सकते हैं, सिविल सर्विसेज में हो सकते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव मतलब सिविल सर्विसेज में एडमिनिस्ट्रेटिव जो जॉब होते हैं उसमें भी ये लोग पाए जाते हैं, एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर वगैरह। उसी प्रकार दूसरा इसका जो भाव है, मतलब इस नक्षत्र का जो स्वामी है वो राहु है, तो मांत्रिक या फिर जारण मारण करने वाले जो लोग होते हैं उनमें देखे जाते हैं। चोर या फिर पॉकेटमार, इनमें भी यह नक्षत्र देखा जाता है। अब हम चर्चा करेंगे कि मुहूर्त शास्त्र में जैसे भी हमने इस नक्षत्र के बारे में मैंने जैसे कहा कि यह जो नक्षत्र है वो इतना मतलब शुभ नक्षत्र इसको नहीं कहा जा सकता, इसी वजह से सभी शुभ कामों में यह नक्षत्र वर्जित है। लेकिन ऐसे भी कोई काम होते हैं जो कि अच्छे नहीं होते, अशुभ काम होते हैं, तो उसमें यह नक्षत्र काफ़ी देखा जाता है, या फिर इस नक्षत्र में ऐसे कोई काम किए जाए तो सफल हो जाए, जैसे कि शत्रु का घात करना, मंत्र तंत्र, जादू टोना, अघोरी विद्या और विषैली औषधि जो होती है वो तैयार करना या फिर केमिकल्स तैयार करना, इसमें यह नक्षत्र जो है वो ज़्यादा पाया जाता है या फिर इस नक्षत्र का उपयोग ज़्यादा किया जाता है। तो दोस्तों ये था आर्द्रा नक्षत्र के बारे में संपूर्ण चर्चा। आपको ये वीडियो कैसे लगा, आपने किस तरह से अनुभव किया, इसके बारे में नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। और अपना ये जो चैनल है BrahmandsiddhiAstro, इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना, जिसकी वजह से अपने चैनल के नए नए वीडियो जो हर दिन अपलोड होते हैं उसके लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगी। धन्यवाद।